हेलो एवरीवन, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं Defacto classes। प्यारे बच्चों, प्रीवियस वीडियो में हम complex number के बारे में पढ़ रहे थे और हम एक्सरसाइज 5.1 कंप्लीट कर चुके थे, जिसमें बेसिक से क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे कि आयोटा के बारे में था या कुछ अंडर रूट, नेगेटिव टर्म्स का अंडर रूट हमें गिवन था, उनकी वैल्यू हमें हमने निकाली थी। तो उसके बाद देखिए नेक्स्ट हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 5.2। अब पहले इसके बेसिक कंसेप्ट कंप्लीट करेंगे, उसके बाद ही एक्सरसाइज पे जाएंगे। अब बेसिक कंसेप्ट में जो फर्स्ट है वो क्या कहते हैं, properties of complex number, यानी कि जो complex number है उनकी प्रॉपर्टी क्या क्या होती है। अब वो देखिए, अब मैं थोड़ा आपको रिवाइज करवा देता हूं, जैसे आपने Class 10th में पढ़ा था इरेशनल number के बारे में। किसके बारे में पढ़ा था? इरेशनल number के बारे में। अब अगर हम इरेशनल number में इरेशनल number ऐड करते हैं तब भी रिजल्ट में हमें क्या मिलता है, इरेशनल number. अगर माइनस करते हैं तब भी इरेशनल number मिलता है। अगर इरेशनल number के हम मल्टीप्लाई करते हैं इरेशनल number के साथ तब भी क्या रहता है, इरेशनल। और अगर डिवाइड करते हैं तब भी क्या रहता है, इरेशनल ही रहता है। ये हम Class 10th में पढ़ चुके हैं। इसी तरह की कुछ प्रॉपर्टी है जो complex number से रिलेटेड है। अब जैसे प्रॉपर्टी नंबर फर्स्ट है, यहाँ आप देख पा रहे हैं प्रॉपर्टी नंबर फर्स्ट क्या कह रही है, if a plus iota b equal to zero then a equal to zero and b equal to zero. यानी कि अगर हमें a plus iota b की वैल्यू जीरो गिवन है तो ये हम ऑलरेडी पढ़ भी चुके हैं, यानी कि एक्सरसाइज 5.1 में, तो दोबारा करवा देते हैं, इक्वल टू जीरो ये हमें गिवन है। अब आपको बताया गया था एक्सरसाइज 5.1 में किसी भी complex number को जनरली किस फॉर्म में लिखा जाता है, ए प्लस आयोटा बी, यानी कि कोई भी complex number हो ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में ही रहता है। अब यहां से देखिए ए प्लस आयोटा बी ये तो एज इट इज। अब राइट साइड में क्या लिखा है, जीरो लिखा है। अब जीरो लिखा है मीन्स इस जीरो को मैं क्या लिख सकता हूं, यानी कि इस तरीके से लिख लीजिए भी जीरो प्लस जीरो आयोटा। अब बात तो एक ही है ना, जीरो प्लस जीरो आयोटा, यानी कि रहेगा तो ये क्या जीरो ही रहेगा। अब equality of two complex number क्या कहती थी 5.1 में, अगर दो complex number हमें इक्वल गिवन है दिस मीन्स उनका रियल पार्ट रियल पार्ट के इक्वल होगा और इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी पार्ट के इक्वल होगा। तो हम यहां लिखेंगे by comparison of real and imaginary parts, यानी कि अगर हम इनकी कंपैरिजन करें दिस मीन्स रियल पार्ट क्या है ए और यहाँ क्या है जीरो, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो और बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, वो भी क्या हो जाएगी जीरो। तो इस तरीके से बिल्कुल सिंपल सी चीज़ें हैं, ज़्यादा इसमें आपको ये नहीं है कि सर प्रूफ दो प्रूफ दो वही चीज़ होगी ना। तो यानी कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो नॉर्मली हमें याद रखनी होती है, बस नॉर्मली इनका पता हो। अब ये ज़्यादा एग्जाम में ये नहीं पूछे जाएगी कि जो फर्स्ट प्रॉपर्टी है उसको आप ड्राइव करो। अब ड्राइव करने जैसा इसमें कुछ है ही नहीं, ये simple equality of complex number से जुड़ा टॉपिक है, तो आसानी से आप इसे सोल्व कर पाएंगे। उसके बाद देखिए जो ये प्रॉपर्टी number टू है, प्रॉपर्टी number टू वो क्या कहती है, if a plus iota b equal to c plus iota d हो then a equal to c होगा और बी इक्वल टू डी होगा। यही तो क्या था, इक्वालिटी ऑफ complex number था। यानी कि अगर a प्लस आयोटा बी को मैं लिख रहा हूं कि c प्लस आयोटा डी है, इसका मीनिंग क्या है कि जो रियल पार्ट है, रियल पार्ट यानी कि ये यहां से c, a equal to c होगा और जो इमेजिनरी पार्ट है यानी कि जो आयोटा के साथ मल्टीप्लाई में है बी इक्वल टू क्या होगा, डी। ये कहां से आया था प्यारे बच्चों, इक्वालिटी ऑफ मैट्रिक्स से। ये हम 5.1 में पढ़ चुके हैं। तो ये पहली दो प्रॉपर्टी तो जस्ट नॉर्मल थी। उसके बाद देखिए थर्ड प्रॉपर्टी पे आते हैं। अब थर्ड प्रॉपर्टी क्या कहती है, the sum और difference of two complex numbers is always a complex number. अगर हम दो complex number को ऐड करते हैं या फिर माइनस करते हैं तो वो हमेशा क्या रहेगा, complex number रहेगा। तो उसके लिए देखिए दो complex number मान लेते हैं, लेट z1 क्या है, a प्लस आयोटा बी। अब ये z1 क्यों लिखा, किसी भी complex number को हम किससे डिनोट करते हैं, z से, और कैपिटल C किसके लिए था, सेट ऑफ complex number के लिए। ये Basic कंसेप्ट आप याद रखें। एंड z2 हम ले लेते हैं, वो है c प्लस आयोटा डी। अब हमें इन दोनों को ऐड करना है और हमें ये प्रूव करना है कि ये दोनों भी क्या होंगे, जो एडिशन करके रिजल्ट आएगा वो भी क्या होगा, complex number होगा। तो दोनों को हम ऐड कर देते हैं, Z1 प्लस Z2। यहाँ से वैल्यू क्या आएगी, a plus iota b plus c plus iota d। तो ये जो रियल पार्ट है a और c, इसको अलग से लिख लीजिए a प्लस सी। जो आयोटा वाली टर्म्स है उनमें से आयोटा कॉमन लेके क्या बचा, b प्लस डी, और इनटू में क्या लिख सकते हैं आप, आयोटा। अब दोनों को ऐड किया तो ये कौन सी फॉर्म आ गई, यानी कि ये तो हमारा क्या हो गया ए और ये क्या हो गया बी हो गया भाई, इस तरीके से ए और बी, यानी कि ये कौन सी फॉर्म हो गई, ए प्लस आयोटा बी, यानी कि रियल पार्ट इनटू में प्लस इमेजिनरी पार्ट। तो z1 प्लस z2 भी क्या है, complex number या रियल थोड़े ना हो गया ये। अगर आप माइनस करते हो इनको, यानी कि z1 माइनस z2, तब भी क्या आएगा, भी a प्लस आयोटा बी में से माइनस कर दीजिए c प्लस आयोटा डी। तो यहाँ से माइनस को ओपन करोगे, a plus iota b minus c minus iota d हो गया। अब देखिए a माइनस सी यानी कि रियल पार्ट है तो बाहर, उसके बाद प्लस, यहाँ से आयोटा कॉमन लोगे तो प्लस का b और माइनस का d आयोटा। अब ये भी क्या बचा, अब ये एक्चुअल में क्या हो गया, एक रियल पार्ट, रियल पार्ट हो गया complex number का, और ये आयोटा के साथ है, दिस मीन्स ये क्या होगा, इमेजिनरी पार्ट, यानी कि real part plus imaginary part, ये क्या हो गया कि complex number, यानी कि प्लस किया माइनस किया कोई इफेक्ट नहीं, तब भी वो क्या रहा, complex number ही रहा। तो उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, अब multiplication का केस देखते हैं। तो ये z1 z2 तो लिख ही रहने देते हैं क्योंकि इन्हीं दोनों की हमें मल्टीप्लाई करनी है।
तो यहाँ से देखिए ये Z1 और Z2 हमने लिए थे, अब इनकी मल्टीप्लाई को देखते हैं। जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है प्रॉपर्टी नंबर फोर, वो क्या कहती है, the product of two complex numbers is always a complex number. यानी कि अगर उनका प्रोडक्ट हम लेते हैं वो भी क्या आएगा, complex number ही आएगा। तो प्रोडक्ट ले लेते हैं Z1 into Z two. अब Z1 की वैल्यू क्या, A plus iota B multiply करोगे C plus iota D के साथ। तो ऐसे देखिए A की मल्टीप्लाई C के साथ होगी तो ए सी हो गया, A की मल्टीप्लाई आयोटा D के साथ होगी तो आयोटा ए डी हो गया। उसके बाद आयोटा बी की सी के साथ आयोटा बी सी, और आयोटा इंटू आयोटा कितना हो गया, आयोटा स्क्वेयर और B into D B D हो गया। अब हमें पता है कि जो आयोटा स्क्वेयर है वो कितना होता है, माइनस वन होता है। तो यहाँ आयोटा स्क्वेयर यानी कि माइनस वन से मल्टीप्लाई हो जाएगी तो ये क्या आ जाएगा, माइनस में बी डी। अब देखिए जो रियल पार्ट है जिसमें आयोटा नहीं है, इनकी ए सी और माइनस बी डी हो गया, A C minus B D. उसके बाद प्लस इन दोनों में से आयोटा कॉमन लेंगे तो यहाँ से क्या बचा, A D plus B C और साथ में क्या आ गया, आयोटा। तो यहाँ से देखिए प्यारे बच्चों, अब ये हमारा क्या है, रियल पार्ट, ये क्या है, इमेजिनरी पार्ट, क्योंकि साथ में क्या लग रहा है, आयोटा। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि जो दोनों की प्रोडक्ट है, यानी कि दो complex number की प्रोडक्ट है, वो भी एक क्या है, complex number है, वो भी क्या आएगी, एक complex number आएगी। अब जो प्रॉपर्टी नंबर फिफ्थ है, फिफ्थ क्या कहती है, द कोसेंट, कोसेंट यानी कि जब हम दो को डिवाइड करते हैं, the quotient of two complex numbers is always a complex number. तो यही number ले लेते हैं Z1 और Z2। अगर आप दोनों को डिवाइड करते हैं यानी कि Z1 upon Z2, Z1 की value A plus iota B, Z2 की value C plus iota D। अब देखिए इसको हमें A plus iota B form में लेके जाना है। अब तो A plus iota B form में नहीं है क्योंकि ये डिवाइड में है। तो ऐसा करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको रैशनलाइज कर लेते हैं, C माइनस आयोटा डी से मल्टीप्लाई और C माइनस आयोटा डी से डिवाइड। तो ऊपर जब आप मल्टीप्लाई करोगे A into C A C हो गया, A into iota D minus का आयोटा ए डी हो गया, आयोटा बी की सी के साथ करोगे तो प्लस आयोटा बी सी हो गया, और आयोटा यहाँ देखिए iota into iota iota square और माइनस का साइन आएगा, और B into D B D हो गया। तो इनकी हमने मल्टीप्लाई कर दी। उसके बाद देखिए A plus B A minus B यानी कि A square minus B square, A square यानी कि सी स्क्वेयर, आयोटा डी का स्क्वेयर करोगे तो माइनस में आयोटा स्क्वेयर डी स्क्वेयर, यानी कि दोनों का स्क्वेयर हो गया ना। अब यहाँ से देखिए आयोटा स्क्वेयर क्या होता है, माइनस वन, तो इसकी जब वैल्यू माइनस वन पुट करोगे तो ये इसको क्या बना देगा, प्लस बना देगा। और ऊपर वाले में से देखिए यहाँ आयोटा स्क्वेयर है, माइनस वन पुट करोगे इसको भी ये क्या कर देगा, प्लस कर देगा। अब यहाँ से वैल्यू क्या बची, A C plus B D, A C plus B D यानी कि जो रियल पार्ट है उसको पहले लिख लेते हैं, इमेजिनरी पार्ट यानी कि जिसमें आयोटा है, यहाँ से बी सी माइनस का ए डी बचेगा, प्लस में हम लिखेंगे B C minus A D और साथ में आयोटा। अब दोनों को अलग अलग डिवाइड कर देते हैं, इसके भी डिवाइड में क्या आएगा C square plus D square, इसके भी डिवाइड में क्या आएगा C square plus D square. अगर हम पूरे number की बात करें तो ये किस फॉर्म में आ गया, ये तो कंप्लीट क्या हुआ रियल पार्ट, और ये कंप्लीट क्या हुआ इमेजिनरी पार्ट। तो इस तरीके से अगर हम दो complex number को डिवाइड भी कर देते हैं, उनका कोसेंट लेते हैं, this means वो भी अपने आप में क्या रहता है, complex number ही रहता है। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो ये बेसिक सी प्रॉपर्टी थी जो इंपॉर्टेंट है और एक्सरसाइज के अंदर भी यूज होंगी। उसके बाद देखिए प्यारे बच्चों, कुछ और प्रॉपर्टी पढ़ते हैं हम complex number से रिलेटेड। अब आगे क्या है, अलजेब्रा ऑफ complex numbers, यानी कि अलजेब्रा ऑफ complex number हमें क्या कहते हैं, इसमें जो फर्स्ट है वो है properties of complex number in addition, यानी कि जो एडिशन की टर्म्स में इसकी प्रॉपर्टी क्या-क्या होगी। अब देखिए वो तो बेसिक प्रॉपर्टी थी जो हमने पढ़ी थी, अब इसमें देखिए कुछ अलग है। जो फर्स्ट है, फर्स्ट तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ये बोल रहा है कि फर्स्ट प्रॉपर्टी में addition is closed in C. C का यहाँ मीनिंग क्या होगा, सेट ऑफ complex number. यहाँ से इस सी का मीनिंग क्या है, सेट ऑफ complex numbers. इस तरीके से आप इनका ध्यान रखें कि ये सी क्या है, हर एक जगह मैंने क्या लिखा है, set of complex number. C किसको डिनोट करते हैं, तो यहाँ से देखिए ये बोल रहा है कि addition is closed in C, इसका मीनिंग क्या होगा कि अगर दो complex number है, let Z one plus Z two, ये दोनों क्या है, complex number, अगर इनको हम ऐड कर देते हैं तो जो रिजल्ट आता है वो भी एक क्या आता है, complex number ही आता है, जो अभी हमने बेसिक प्रॉपर्टी के अंदर पढ़ा था। तो फर्स्ट तो हमारी हो चुकी है कि अगर हम एक complex number में एक complex number ही ऐड करें तो वो क्या मिलेगा हमें, complex number ही मिलेगा। उसके बाद सेकंड पे आइए, सेकंड क्या कहता है, addition is commutative in C. अब कॉम्यूटेटिव क्या होती है, कॉम्यूटेटिव में देखिए let Z one and Z two be two complex numbers, ये दोनों क्या है, complex numbers हैं भी। अब अकॉर्डिंग टू, अ, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ठीक है, अकॉर्डिंग टू कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, यानी कि ये जो कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है ये हमें क्या कहती है वो देखिए। अब ये कहती है कि अगर आप Z1 में Z2 ऐड कर रहे हैं वो इक्वल होगा Z2 प्लस Z1 के, यानी कि होती है हमारी कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी कि फर्स्ट number में सेकंड number ऐड करो वो इक्वल होता है सेकंड number में फर्स्ट number ऐड करने से। अब बात एक ही, आपको लग रहा होगा कि सर ये तो वैसे मजाक टाइप किया जा रहा है कि हम दोनों को ऐड करेंगे तो रिजल्ट तो वही आएगा, लेकिन ये जो कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है ये सभी के लिए सेटिस्फाई नहीं होती। अब जैसे complex number के लिए सेटिस्फाई हो रही है, अदर जो रियल number है या जो नॉर्मली डिजिट्स होते हैं या numbers होते हैं उनके लिए हर एक के लिए सेटिस्फाई होती है। अब कई जगह क्या होता है, कि कोई मैट्रिक्स का केस हो या फिर कुछ और आगे आप पढ़ेंगे, वहाँ पे ये जरूरी नहीं होता कि कॉम्यूटेटिव को हर कोई सेटिस्फाई कर सकता है। तो यहाँ से देखिए, तो Z1 प्लस Z2 को हमने Z2 प्लस Z1 के इक्वल प्रूव करना है, तो हम यहाँ एक कॉमन लिख लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं, लेट जो Z1 है वो A प्लस आयोटा B है एंड जो Z2 है वो C प्लस आयोटा D है। अब लेफ्ट साइड में हमें क्या करना है, A plus iota B add plus कर देना है C प्लस आयोटा D। अब देखिए राइट साइड में पहले क्या लिखेंगे, C प्लस आयोटा D और plus A plus iota B। जब इन दोनों को ऐड करोगे तो रियल पार्ट क्या होगा, A plus C। Imaginary part में से आयोटा B आयोटा D है तो कॉमन ले लीजिए कि वैल्यू क्या बचेगी, B प्लस डी आयोटा। यहाँ से भी वैल्यू सेम बचेगी, A plus C, C plus A लिख सकते हैं, बात एक ही है, plus B plus D iota. यानी कि ये क्या हो गया, कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को इसने सेटिस्फाई कर दिया, बिल्कुल सिंपल सी है। उसके बाद देखिए थर्ड, थर्ड क्या कहता है, ये प्रॉपर्टी क्या होती है, एसोसिएटिव इन सी। अब एसोसिएटिव के अकॉर्डिंग क्या होता है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी के बारे में मैं बताता हूं आपको। एसोसिएटिव, एसोसिएटिव कहती है कि अगर आप Z1 में प्लस कर रहे हैं Z2 प्लस Z3, कहने का मीनिंग भी पहले तो आप Z2 और Z3 को ऐड कीजिए, तीनों क्या है complex number, बाद में Z1 को जोड़िए। लेकिन राइट साइड में क्या कहता है कि पहले आप Z1 और Z2 को जोड़ लीजिए, उसके बाद Z3 को ऐड कीजिए, ये दोनों साइड्स क्या आनी चाहिए इक्वल। तो इसके लिए हमें एक और number मानना पड़ेगा Z3, जो क्या होगा D हो गया, यानी कि E प्लस आयोटा F हो गया, कुछ भी मान सकते हैं आप। तो अब इन तीनों के केस में आपने क्या करना है कि बस यहाँ वैल्यू पुट कर देनी है Z1, Z2, Z3 की। कंडीशन क्या है कि पहले आप ब्रैकेट ओपन करेंगे, यानी कि ये वाली चीज क्या ओपन करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे, यानी कि यहाँ पे जो वैल्यू है उसको ऐड करेंगे, देन Z1 को ऐड करोगे। और ऐड करने का तरीका क्या है कि रियल पार्ट आप एक साथ रखें, इमेजिनरी पार्ट आप बाद में लिखें, यानी कि उसके बाद लिखें। इसी तरीके से पहले आप यहाँ राइट साइड में Z1 और Z2 को ऐड करोगे, फिर आप Z3 को ऐड करोगे। और तरीका भाई कि रियल पार्ट अलग, इमेजिनरी पार्ट अलग, दिस मीन्स ये प्रॉपर्टी भी इजिली आप सेटिस्फाई कर सकते हैं। अब जो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज में आती है वो आती है फोर्थ और फिफ्थ। अब फोर्थ और फिफ्थ क्या कहता है, एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी। अब एडिटिव आइडेंटिटी यानी कि आप ये मान के चलें क्लास सिक्स से पढ़ते आ रहे हैं, सिक्स में भी ऐसा होता था। अब एडिटिव आइडेंटिटी क्या कहती है कि ये जो फोर्थ प्रॉपर्टी है, let Z one is a complex number, Z one is a complex number. अब इस Z1 में हम क्या ऐड करें कि वो क्या आ जाए, Z1 ही आ जाए, वो क्या आ जाए, Z1 ही आ जाए। या फिर इसको ऐसे क्या कर सकते हैं, भी इस क्वेश्चन मार्क में अगर हम Z1 ऐड करें तो वो Z1 ही आना चाहिए। तो इन क्वेश्चन मार्क की जगह क्या मिलेगा आपको, क्या आप लिख सकते हैं, यानी कि Z1 में हम क्या ऐड करें कि वो Z1 ही आ जाए। तो एडिटिव आइडेंटिटी क्या होती है प्यारे बच्चों, जीरो होती है। ये जो एडिटिव आइडेंटिटी है ये क्या होती है, जीरो।
अब जीरो, अब जीरो तो क्या है, रियल number, जीरो क्या है, रियल number, लेकिन हमें किसकी फॉर्म में लिखना है, complex फुल number की फॉर्म में, यानी कि Z1 में कौन सा complex number ऐड करें कि वो Z1 ही आ जाए। तो पहले तो Z1 को लिख लेते हैं, यानी कि a plus iota b plus, यहाँ क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं, इक्वल में भी क्या आना चाहिए, a plus iota b, यानी कि ये बोल रहा है भी इसके साथ छेड़छाड़ ना करो, यहाँ जो मर्जी लिख दो, यानी कि ये तो एज इट इज ही जाएगा, ये चेंज नहीं होगा। तो प्यारे बच्चों इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं ये लिख सकता हूँ कि जीरो प्लस जीरो आयोटा लिख सकते हैं कि नहीं। अब देखिए यही लिखना पड़ेगा, अगर आपने इसके अलावा कुछ और लिख दिया this means यहाँ कुछ ना कुछ चेंज हो जाएगा, प्लस माइनस हो जाएगा और वहां पे जाके फिर कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगी। तो एज इट इज डिटो चाहिए, तो जो एडिटिव आइडेंटिटी हमारे पास आई, additive identity in complex number, भी complex number के अंदर जो एडिटिव आइडेंटिटी होती है वो क्या होती है, जीरो प्लस जीरो आयोटा। इसका आपने ध्यान रखना है, ऑप्शनल क्वेश्चन काफी बनते हैं, आपको दे देगा कि, अ, what is additive identity in complex number, नीचे ऑप्शन लिखे होंगे कि जीरो प्लस जीरो आयोटा, अकेला जीरो भी लिखा होगा, यानी कि वन प्लस वन आयोटा भी लिखा जा सकता है, वन प्लस जीरो आयोटा भी। तो आपने सेलेक्ट सिर्फ जीरो प्लस जीरो आयोटा ही सेलेक्ट करना है। अगर आपने देखिए एडिटिव आइडेंटिटी मान लिया जीरो लिखा ऑप्शन में, अब हो सकता है कि ऑप्शन में जीरो ना दे, लेकिन मान लीजिए जीरो लिखा है, अब क्या ये जीरो complex number है, ये तो क्या है कि रियल number है कि नहीं, यानी कि ये, अ, complex number की नोटेशन तो नहीं है, लेकिन अगर आप इसको ऐसे लिख देते हैं अभी जीरो प्लस जीरो आयोटा, ये वैसे तो अगर आप वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो ये रियल number ही बनेगा क्योंकि ये जीरो ही है, लेकिन नोटेशन क्या है, ये complex number वाली है, हम इसको क्या बोलते हैं, complex number बोलते हैं, इनके ए प्लस आयोटा बी की फॉर्म में है, तो दिस मीन्स ये क्या हो गया, complex number हो गया। तो इस तरीके से प्यारे बच्चों जो एडिटिव आइडेंटिटी है वो क्या होगी, जीरो प्लस जीरो आयोटा होगी। उसके बाद देखिए जो लास्ट प्रॉपर्टी है फिफ्थ, वो है एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स। अब एडिटिव इनवर्स में देखिए आप छोटी क्लासों में आपने क्या पढ़ा था वो मैं आपको बता देता हूँ कि आप क्या करते थे कि सिक्स है भी, अब हम सिक्स में क्या ऐड करें, सिक्स में क्या ऐड करें कि वो जीरो हो जाए। तो छोटी क्लासों में हम एडिटिव इनवर्स निकालते थे कि सर माइनस सिक्स ऐड कर दीजिए। अब सेवन में क्या ऐड करें कि वो जीरो हो जाए, यानी कि minus seven equal to zero, तो सिक्स का एडिटिव इनवर्स माइनस सिक्स, सेवन का एडिटिव इनवर्स माइनस सेवन, ऐसा कुछ होता था, ये आप पढ़ चुके हैं। तो इसी तरीके से है existence of additive inverse. Existence of additive inverse क्या कहते हैं कि Z one be a complex number आप इसके अंदर क्या ऐड करेंगे कि वो जीरो हो जाएगा, क्या ऐड करेंगे कि वो जीरो हो जाएगा। तो देखिए z1 की वैल्यू है a प्लस आयोटा बी, इसमें क्या ऐड करें, यानी कि a को भी जीरो बनाना है तो हमें माइनस का a ऐड करना पड़ेगा, आयोटा b को भी जीरो बनाना है तो माइनस का आयोटा b ऐड करना पड़ेगा, तभी तो जीरो होगा। जब ब्रैकेट ओपन करोगे तो ये प्लस हो गया गायब, ये नेगेटिव हो गया, तो a से a हुआ कैंसिल, आयोटा b से iota b cancel, this means value क्या बची, जीरो बची। तो यहां से आप क्या लिख सकते हैं, additive inverse in complex number, additive inverse of complex number z, complex number z equal to क्या होगा, माइनस का z1 होगा, माइनस का z1, यानी कि z और सॉरी z1 नहीं भी z है तो z ही लिखेंगे, z1 है तो z2 लिखेंगे, यानी कि z का एडिटिव इनवर्स क्या हुआ, माइनस का z, कि z में अगर आप माइनस के z को ऐड कर देते हो तभी जीरो होगा और कोई ऑप्शन नहीं है। अब और देखिए जैसे z1 कोई complex number है, मैं बोल रहा हूँ कि क्या ऐड करें कि ये क्या हो जाए जीरो, तो इसमें आप क्या ऐड कर देंगे, यानी कि माइनस का z1 ऐड कर देंगे। अब z1 से z1 कैंसिल, ये वैसे ही क्या हो गया जीरो, जो मर्जी वैल्यू हो। तो जो एडिटिव इनवर्स आया वो क्या आया, माइनस ऑफ complex number. यानी कि अगर अब देखिए इन दोनों प्रॉपर्टी में जो इंपॉर्टेंट चीजें थी, अब पूछा जाएगा अभी एडिटिव आइडेंटिटी बताओ complex number में क्या होती है, आप क्या बोलेंगे सर जीरो प्लस जीरो आयोटा। अब पूछेगा कि एडिटिव इनवर्स बताओ, तो एडिटिव इनवर्स क्या बताएंगे, यानी कि अगर आपको z complex number गिवन है, this means the additive inverse of complex number z is equal to minus z, the additive inverse of complex number z one is equal to minus का z1, इस तरीके से। तो ये थी प्रॉपर्टी प्यारे बच्चों एडिशन से लेके। अभी हम पढ़ेंगे प्रॉपर्टी यानी कि multiplication से लेके, properties of complex number in multiplication, यानी कि multiplication में क्या क्या प्रॉपर्टी रहती है। तो multiplication में देखिए प्यारे बच्चों कि जो properties of complex number in multiplication है वो क्या होती है। अब जो पहले वाली प्रॉपर्टी है वो हम पढ़ चुके हैं, जो फर्स्ट है, फर्स्ट क्या है, multiplication is closed in C. Closed in C का मीनिंग क्या है कि अगर आप z1 प्लस z1 और z2 की मल्टीप्लाई करते हैं, यानी कि दो complex number की अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो रिजल्ट में भी हमें थर्ड क्या मिलेगा, एक complex number ही मिलेगा, जो अभी हमने प्रूव किया था। तो ये फर्स्ट में तो कुछ है नहीं प्यारे बच्चों, ऑलरेडी हम कर चुके हैं। जो आगे वाली प्रॉपर्टीज है उनके लिए हम मान लेते हैं लेट बी जेड वन कोई पहला complex number है a plus iota b, Z two है वो हम मान लेते हैं Z two C plus iota d, and जो जेड थ्री है क्या है जेड थ्री, सी और डी हो गया तो ई प्लस आयोटा एफ मान लेते हैं इसको, इस तरीके से।
अब जो सेकंड प्रॉपर्टी है वो क्या कहती है, फर्स्ट तो हम पढ़ ही चुके थे, बी जो multiplication है इज कोमुटेटिव इन सी, ये क्या होगी, कोमुटेटिव होगी सी के। अब कोमुटेटिव का मीनिंग क्या हो गया, अब कोमुटेटिव प्रॉपर्टी अभी मैंने एडिशन के अंदर बताया था, जो multiplication के अंदर कोमुटेटिव प्रॉपर्टी होती है वो कहती है कि अगर आप Z1 की मल्टीप्लाई Z2 के साथ कर रहे हैं, this mean, this means Z2 की मल्टीप्लाई आप Z1 के साथ करें तो दोनों केस में वैल्यू क्या रहेगी, इक्वल रहेगी। अब इसे तो आप सोल्व कर ही सकते हैं कि Z1 की मल्टीप्लाई Z2 के साथ कर लीजिए, Z2 की मल्टीप्लाई Z1 के साथ कर लीजिए, दोनों वैल्यू आपके सामने लिखी पड़ी है, रिजल्ट में देखिए सेम आता है कि नहीं आता। तो ये है हमारी प्रॉपर्टी कोमुटेटिव, बिल्कुल आसानी से आप इसको ड्राइव कर सकते हैं। मैं जानबूझ के नहीं करवा रहा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है और जो आसान से टॉपिक है वो स्टूडेंट कर ही लेते हैं। उसके बाद देखिए जो थर्ड है, थर्ड प्रॉपर्टी क्या कहती है, multiplication is associative in C. Associative का मीनिंग क्या हो गया, अब यहां से देखिए, एसोसिएटिव, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी क्या कहती है कि आप Z1 की मल्टीप्लाई पहले Z2 into Z three के साथ करें, उसके बाद n की इक्वल होगा Z1 plus Z2 into में Z3। अब इसके कहने का मीनिंग क्या है, ये बोल रहे हैं कि भाई पहले आप Z, Z2 और Z3 की मल्टीप्लाई करें, बाद में Z1 के साथ मल्टीप्लाई करें। राइट साइड में आप क्या करें कि Z1 और Z2 की पहले मल्टीप्लाई कर दें, बाद में आप किसके साथ मल्टीप्लाई करें, Z3 के साथ करें, तो वो दिस मीन्स क्या होगी, हमारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होगी। अब ये तो वैसे ही सिंपल हो गया, अब ये तो complex number है। अगर रियल number की बात करें तो मैं ये एक बोल दूं कि 2 की मल्टीप्लाई आप 4 इंटू थ्री के साथ करें, या फिर 2 इंटू फोर की मल्टीप्लाई आप बाद में 3 के साथ करें, रहेगी तो इक्वल ही ना। तो फोर थ्री जा ट्वेल्व इंटू टू ट्वेंटी फोर और टू फोर जा एट इंटू थ्री वो भी ट्वेंटी फोर, तो दोनों केस में क्या आएगा, रिजल्ट में तो 24 ही आएगा। ये तो किसकी बात थी, रियल numbers की, लेकिन हम किसकी बात कर रहे हैं, complex number की। बस जहां मैंने रियल लिखे हैं वहां आप complex लिख दीजिए और मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो ये बिल्कुल सिंपल सा फंडा है, आसानी से आप इन प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई कर सकते हैं, वेरीफाई कर सकते हैं भी। अब एक चीज़ और ध्यान रखें प्यारे बच्चों, अब ये जो मैं प्रॉपर्टी आपको करवा रहा हूँ ना, कोमुटेटिव, एसोसिएटिव, अब एक और नई आ गई इसमें distributive, multiplicative identity, inverse. Graduation में जब जाओगे तो एक कंप्लीट मैथ मिलेगा आपको इनका, कंप्लीट मैथ, जिस पूरे मैथ में सिर्फ ये प्रॉपर्टी ही आपको सेटिस्फाई करनी है और कुछ नहीं। जितने मर्जी चैप्टर हो, मान लिया उसमें आठ दस चैप्टर होंगे तो सभी में बस यही property, associative, commutative, distributive, identity, inverse, ये सारी चीज़ें मिलेगी। एक दो प्रॉपर्टी और बढ़ के आएगी क्योंकि अच्छे लेवल का मैथ हो जाएगा। तो इन चीज़ों पे आप फोकस करें कि होती क्या है, हम कैसे इनको सेटिस्फाई करते हैं। तो आप फर्स्ट और सेकंड को खुद से कर लेंगे। उसके बाद जो फोर्थ है, फोर्थ यानी कि फर्स्ट सेकंड थर्ड पढ़ चुके हैं, multiplication is distributive over addition in C. जो multiplication है वो डिस्ट्रीब्यूटिव होती है किस में, ओवर एडिशन सी में। वो देखिए अब आती है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी।
डिस्ट्रीब्यूटिव क्या कहता है कि अब अगर आप Z1 की मल्टीप्लाई लेते हैं Z2 plus Z3 के साथ तो वो इक्वल आएगी, यानी कि Z1 into Z two plus Z one into Z three. जैसे हम ब्रैकेट ओपन करके अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं ना, चलो मैं इसको वेरीफाई करवा देता हूँ। तो Z1 की वैल्यू क्या है, a प्लस आयोटा बी, इसकी मल्टीप्लाई करनी है Z two plus Z three. Z two क्या है, C plus iota D plus E plus iota F, यानी कि ये Z1 और Z, Z two और Z3 दोनों की वैल्यू रख दी। अब राइट साइड में क्या करना है, Z1 यानी कि a प्लस आयोटा बी की आपने मल्टीप्लाई करनी है Z2 के साथ, यानी कि c प्लस आयोटा डी के साथ, plus a plus iota B की आपने मल्टीप्लाई करनी है Z3 यानी कि e प्लस आयोटा एफ के साथ। ठीक है, तो यहाँ से देखिए a की मल्टीप्लाई करते हैं अभी सभी के साथ, तो यहाँ a की मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू क्या आएगी, A C plus iota A D plus A E plus iota A F. A की मल्टीप्लाई होगी, आयोटा बी की करें तो iota B C, iota B C और iota square B D plus iota square B D, उसके बाद iota square B E, sorry iota B E, उसके बाद iota into iota iota square, और ये क्या हो गया बी और एफ यानी कि बी एफ। ये हो गई हमारी लेफ्ट हैंड साइड। तो अलग अलग सोल्व करना पड़ेगा ना इनको, लेंथ ही हो गया, बोर्ड पे भी नहीं आएगा अगर आगे लिखूंगा तो। तो इसमें देखिए जहां आयोटा स्क्वायर है, आयोटा स्क्वायर मिला आपको यहाँ, इसकी जगह आप क्या कर देंगे माइनस वन, तो ये क्या हो गया माइनस का बी डी। ये आयोटा स्क्वायर है, माइनस वन करेंगे, ये भी क्या हो गया माइनस का बी एफ। अब जो रियल पार्ट है उनको एक साथ लिख लीजिए। रियल पार्ट में क्या है ए सी, उसके बाद क्या है प्लस ए ई, इस तरीके से आप लिखेंगे, उसके बाद minus B D minus B F, ये तो हो गया रियल पार्ट प्लस। अब जो आयोटा वाली टर्म्स हैं जैसे एक दो तीन, तीन ही टर्म है ना आयोटा वाली, तो अगर तीन टर्म आयोटा वाली है तो इनको हम एक और ये है भी चार होगी, चार आयोटा वाली टर्म है और चार को क्या है रियल, रियल टर्म्स है यानी कि रियल पार्ट है, और इमेजिनरी पार्ट में भी चार ही टर्म आएंगे। इन सभी में से अगर आयोटा कॉमन ले तो यहाँ से क्या बचेगा ए डी, यहाँ से प्लस ए एफ, यहाँ से प्लस बी सी और प्लस बी ई, और इन टू में क्या लगा देंगे आयोटा। तो ये क्या हो गया हमारी लेफ्ट हैंड साइड। अब बात करते हैं राइट हैंड साइड की। तो राइट हैंड साइड में देखिए ए प्लस आयोटा बी की सी प्लस आयोटा डी के साथ, ये क्या हो गया ए सी प्लस ए की आयोटा डी के साथ यानी कि आयोटा ए डी, उसके बाद बी आयोटा बी की सी के साथ तो आयोटा बी सी, और आयोटा बी की आयोटा डी के साथ तो आयोटा स्क्वायर बी डी। उसके बाद देखिए प्लस, अब ए की ई के साथ करोगे तो ए ई हो गया, प्लस आयोटा ए एफ हो गया और आयोटा बी ई हो गया, और आयोटा स्क्वायर बी एफ हो गया अभी। अब देखिए आयोटा स्क्वायर है यहाँ, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस वन, आयोटा स्क्वायर और कहाँ यहाँ है, दिस मीन्स आयोटा स्क्वायर की जगह आप क्या रखोगे, माइनस वन। जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो वही क्या बचेगा, ये ए सी हो गया जो रियल पार्ट है, ये ए सी और ये ए ई बी डी और बी एफ। अब यहाँ से देखिए ए सी प्लस ए ई, उसके बाद है minus B D minus B F, ये बच गया। और इमेजिनरी पार्ट यानी कि जिसमें आयोटा है, तो ये हो गया, ये हो गया, एक ये और एक ये, चार पार्ट बच गए। तो सभी में से आयोटा कॉमन, तो A D plus B C plus A F plus B E, और साथ में क्या लग गया, आयोटा लग गया। अब देखिए ये रियल पार्ट था तो रियल पार्ट के इक्वल, इमेजिनरी पार्ट है इमेजिनरी पार्ट के इक्वल, दिस मीन्स दोनों क्या हो गए इक्वल। तो ये अगर यहाँ लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल आ जाते हैं, दिस मीन्स ये क्या हो गई हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होगी। तो इस तरीके से आप करेंगे, बिल्कुल सिंपल सा फंडा है। उसके बाद देखिए जो आगे वाली दोनों प्रॉपर्टी है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है भी, तो इस डिस्ट्रीब्यूटिव को सिर्फ इतना लिखा रहने देते हैं ताकि आपके ध्यान में रहे कि ये जो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी होती है ये होती क्या है। उसके बाद देखिए existence of multiplicative identity in C, existence of multiplicative identity. अभी ऊपर आपने क्या पढ़ा था, एडिटिव आइडेंटिटी पढ़ा था। अब मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होती क्या है वो देखिए। अब मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी में आप क्या करते हैं कि लेट कोई जेड वन है इसके अंदर, यानी कि फिफ्थ प्रॉपर्टी के अंदर भी जेड वन को मैं किसके साथ मल्टीप्लाई करूं कि वो क्या आ जाए, जेड वन ही आ जाए, ठीक है। या फिर भी हम किसकी मल्टीप्लाई जेड वन के साथ करें कि वो जेड वन ही आ जाए, उल्टा सुल्टा जैसे मर्जी लिख सकते हैं आप इसको। तो यहां से देखिए भी जेड वन की मल्टीप्लाई किसके साथ करें कि जेड वन क्या था, A plus iota B into में भी यहां हम क्या लिखें कि राइट साइड में भी क्या बन जाए, ए प्लस आयोटा डी। अब देखिए किसी भी number की मल्टीप्लाई हम अगर वन से करें तभी वही number आता है, अदरवाइज कोई चांस नहीं है। Zero two three four five किसी से कर ले कुछ ना कुछ चेंज कर ही देगा। यानी कि वन एक ऐसा number है अगर हम इसको मल्टीप्लाई में लगा दें नो इफेक्ट, यानी कि ए प्लस आयोटा बी वन जा ए प्लस आयोटा बी, ऐसा आप बोल सकते हैं। जैसे टू वन जा टू होता है ना, इसी तरीके से। तो अब ये वन तो क्या हो गया, रियल number हो गया। हमें तो क्या चाहिए, complex number, यानी कि ऐसा कौन सा complex number है कि इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो यही देगा। तो इस वन को आप एज ए complex number लिख लीजिए, यानी कि वन प्लस जीरो आयोटा लिख लीजिए। हुआ कि नहीं हुआ? अब है तो ये वन ही है, तो क्या हो गया, जीरो वन की मल्टीप्लाई करेंगे एज इट इज रहेगा। यानी कि ये जो वन प्लस जीरो आयोटा है इसको हम नाम देते हैं मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी।
वैल्यू क्या होती है, वन प्लस जीरो आयोटा। तो ये भी आपने ध्यान रखना है प्यारे बच्चों। तो इस तरीके से आप मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी निकालेंगे। उसके बाद है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, जैसे z1 कोई complex number है, भी मैं इसको किससे मल्टीप्लाई करूं कि वैल्यू क्या आ जाए, वन आ जाए। अब जैसे छोटी क्लासों में आपने पढ़ता था, आपने पढ़ा था कि जो टू है भी हम टू को किससे मल्टीप्लाई करें कि वैल्यू वन आ जाए, तो आप क्या करते थे सर वन बाय टू से कर दीजिए, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, वन आ जाएगा। अब फाइव को किससे मल्टीप्लाई करें कि वो वन आ जाए, यानी कि वन बाय फाइव से तो वन आ गया। दिस मीन्स, अ, जो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है, multiplicative inverse of two is one by two, multiplicative inverse of five is equal to one by five. अब बोल रहा है कि वन बाय सिक्स को किससे मल्टीप्लाई करें कि वो क्या आ जाए, वन आ जाए, तो सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, वन आ जाएगा। यानी कि multiplicative inverse of one by six is six, six का तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, वन बाय सिक्स, और वन बाय सिक्स का क्या होगा, सिक्स होगा। तो अब यहाँ देखिए किससे मल्टीप्लाई करोगे, वन अपॉन जेड वन से, तो वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। वैल्यू क्या आ जाएगी, वन। यानी कि आप इसको ऐसा सोच सकते हैं कि ए प्लस आयोटा बी के हम किसके साथ मल्टीप्लाई करें कि वन आ जाए, तो किसके साथ करनी पड़ेगी भी, one upon A plus iota B के साथ। ठीक है, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं। अब ये जो वन अपॉन जेड वन है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, one upon Z one equal to Z inverse. ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको प्रूव, अ, बुक में भी ये प्रूव करके बिल्कुल सिंपल है, ज़्यादा इसमें इतनी मुश्किल चीज़ें नहीं है। बस आपने ये देखना है कि ए प्लस आयोटा बी यहाँ कोई भी complex number मान लेना है, ए प्लस आयोटा बी यहाँ मल्टीप्लाई में है, राइट साइड डिवाइड में चला जाएगा, बस सिंपल है। तो क्या आया, जो वन बाई जेड वन की वैल्यू क्या आई, वन अपॉन, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। यानी कि अगर आपने यहाँ कुछ निकालना है, जैसे क्वेश्चन मार्क है, इसकी वैल्यू आपको चाहिए, तो ये मल्टीप्लाई में राइट साइड में डिवाइड में जाएगा, this means question mark is equal to क्या हो गया, one upon A plus iota B, और ये one upon A plus iota B क्या था, वन बाय जेड वन, जिसको हम क्या लिखते हैं प्यारे बच्चों, जेड इनवर्स। जेड इनवर्स यानी कि Z to the power minus one. अगर ऐसे लिखा हो कि वन अपॉन एक्स स्क्वायर, तो मैं इसको लिख सकता हूँ X to the power minus two, यानी कि ये पावर ऊपर जाके क्या हो जाती है, माइनस। तो यहाँ से आप क्या लिखोगे, Z inverse is the multiplicative inverse of Z one. ठीक है, यानी कि जेड वन का इनवर्स है जो, ये सॉरी जेड वन का इनवर्स होगा, ध्यान रखें। तो जेड वन का इनवर्स है वो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होगा किसका, जेड वन का। तो ये थी प्यारे बच्चों मल्टीप्लिकेटिव की कुछ प्रॉपर्टीज जो अभी हमने पढ़ी। उसके बाद देखिए, चलो मैं इन प्रॉपर्टीज को ही रफ कर देता हूँ, राइट साइड में लिखे रहने देते हैं।
अब ज़्यादा कुछ नहीं, आपका जो बेसिक इंट्रोडक्शन है वो लगभग 95% तो कंप्लीट हो ही चुका है। उसके बाद कुछ बेसिक फॉर्मूले हैं क्लास नाइन्थ के। अब आपको लग रहा होगा कि सर क्लास नाइन्थ का हमारे सिलेबस में क्या काम काम है भाई। अब क्लास नाइन्थ में आपने फॉर्मूले पढ़े होंगे इस तरीके से, यानी कि जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर या आइडेंटिटी थी, ठीक है। तो आप क्या करते थे, A square plus two A B plus B square. अगर आपको यही आइडेंटिटी complex number के केस में लगानी हो तो कैसे करोगे, B Z one plus Z two का होल स्क्वायर किसके इक्वल होगा, यानी कि जेड वन का whole square plus two Z one Z two plus Z two का होल स्क्वायर। अगर यहाँ माइनस हो तो कहाँ माइनस आएगा, यहाँ पे माइनस आएगा, ठीक है। यहाँ माइनस हो बीच में तो यहाँ माइनस आएगा, यहाँ तो प्लस ही रहेगा। तो ये कुछ बेसिक आइडेंटिटीज हैं भी, इनको आप ध्यान रखें। अभी तो मैंने सिर्फ एक ही लिखाई है, ये बुक में आपकी सारी लिखी पड़ी है अभी, यानी कि आपको ये भी पता हो कि Z one plus Z two का होल क्यूब क्या होता है, यानी कि Z one minus Z two का होल क्यूब क्या होता है, कि Z one plus Z two into में Z one minus Z two, ये किसके इक्वल होता है, जेड वन का स्क्वायर माइनस जेड टू का स्क्वायर, यानी कि A plus B A minus B A square minus B square. तो इस तरीके से ये जो बेसिक आइडेंटिटीज है प्यारे बच्चों, इनको आप अच्छी तरीके से पढ़ेंगे। ये nceert में भी गिवन है, एलिमेंट्स में भी गिवन है, आर डी शर्मा में भी गिवन है। क्यों गिवन तो ये जरूरत ही नहीं है देखने की maths में, तो आपको सारे फॉर्मूले याद हैं, ए बी की जगह जेड वन जेड टू रखते जाएं, बस हो जाएगा। तो इस तरीके से आज जो हमारा 5.2 है उसका बेसिक कंसेप्ट है जो जितने भी है वो कंप्लीट होते हैं। जो इनमें सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट था वो था मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या होती है, चलो मैं एक बार अलग से लिख के दिखा देता हूँ आपको, यानी कि ये बहुत ज़रूरी है अभी। तो सबसे पहले देखिए अभी हमने क्या पढ़ा था, एडिटिव आइडेंटिटी। इन चार पे आपने फोकस रखना है। एडिटिव आइडेंटिटी वो मैंने आपको क्या बताई थी, zero plus zero iota. Additive inverse, additive inverse क्या बताया था, अगर वो z1 है दिस मीन्स माइनस का z1 होगा, यानी कि z1 क्या है, complex number. उसके बाद मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी उसको आप कैसे लिखते हैं, one plus zero iota. Multiplicative inverse, inverse क्या होता है, z1 का इनवर्स, यानी कि हम किसकी बात कर रहे हैं अभी, z1 की बात कर रहे हैं। z1 कोई भी complex number है z1 के केस में, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो चारों हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है इस बेसिक के अंदर, तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखें। बाकी सारी प्रॉपर्टी आपने अच्छी तरीके से पढ़नी है, ये एक्सरसाइज में काफ़ी यूज होंगी। तो प्यारे बच्चों आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, देखते रहिए Defacto classes.